हाई फ्रेंड्स मैं गारफ आज हम बात करेंगे डेन्मार्क स्टूँए के बारे में देखिए कोई भी स्टुएंट किसी भी कत्री में जाना चाता है तो इसके बहुत सारे कंट्योंश होते है कि मैं जिस कं Rs. जा रहा हूं तो वह कंट्री कैसी है वहाँ पे settlement है या नहीं, कितना मैं कमा सकता हूँ during study भी और study के बाद भी, क्योंकि में जो perspective रहता है वो सिर्फ country में जाना ही नहीं होता, वहाँ जाकर कि पैसा कमाना होता है, ठीक है, तो कोई भी student जो बाहर जाना चाता है, तो उस country, एक अच्छी country में जाना चाता है, और जि student Denmark में जाना चाते हैं, उनके लिए बहुत ही helpful यह वीडियो रहने वाली है, तो अब सबसे पहले हम बात करते हैं Denmark के बारे में, Denmark जो है, वो country कैसी है, देखे, Denmark जो है, it is one of the best country in the world, ठीक है, टॉप 5 जो country अगर आप मान लीजिए, एक आपकी लिस्ट होती है, लोगों की है, इस country में से एक है Denmark, तो बहुत सारे जो student हैं, वो Denmark में study पे जाते हैं, Denmark एक highly developed country है, earning के point of view से, वहाँ पे settlement के point of view से, एक best option है, एक student के लिए जो international education लेना चाहता है, और इसके अलावा इसका benefit यह भी है, कि it's a shanigan country, तो shanigan का भी आपको access मिल जाता है, आप study के दोरान भी किसी country में जा सकते हैं, study के बाद भी अगर आपको job आपको जर्मनी में मिल रही है, तो आप जर्मनी में जाकर के job कर सकते हैं, आपको किसी और country में सेटल होना चाहें, तो वहाँ भी आप जा सकते हैं, तो आपको 26 countries का access भी मिलता है Denmark के साथ में, क्योंकि shanigan visa है, तो उसके benefits आप को मिलेंगे, तो Denmark government ने student visa को relay करके, कुछ set parameters जो है, वो बना रखे हैं, कुछ criteria बना रखा है, जिस criteria में अगर आप आते हैं, तो आप Denmark में आकर के आप study कर सकते हैं, तो देखिए, जो लोग Denmark में study करना चाहते हैं, तो यहां के जो main city है, capital city है, Copenhagen, इसमें बहुत सारी public universities, private universities, colleges colleges, institutions का आपको option जो है, मिल जाता है, और यहां पर आगर के आप study कर सकते हैं, और बाकी provinces में भी आप जा सकते हैं, हमारे पास यहां पर करीबन आपको Copenhagen में 12 से 15 option आपको मिल जाएंगे, हमारे पास public universities भी हैं, private colleges, universities भी हैं, हम आपको throughout admission process and visa processing में आपको help करते हैं, तो यहां का जो admission का जो criteria है, अगर आप undergraduate program में जा रहे हैं, after plus two आप जा रहे हैं, तो minimum जो है, वो 50 to 60% यह से अबव आपकी percentage होनी चाहिए, और आपके LTS में आपका 6 band आपके होने चाहिए, जो है 6 आपका score होना चाहिए, अगर आप masters में या post-gression programs में आप जाते हैं, तो आपके 6.5 जो है जो है, वो band score आपका होना चाहिए, तो सबसे पहले जो है, आपका eligibility criteria है, आपके, यहाँ पे ILTS compulsory है, आपके ILTS होनी चाहिए, और तभी आप जो है, यहाँ पे admission ले सकते हैं, और यहाँ पर जो public universities का admission criteria है, वो as compared to private universities थोड़ा सा मुश्किल होता है, आपके admission के लिए, वो आप सबसे पहले आपका, जो है, आपके documents है, वो आपके देखते हैं, और फिर उसके बाद जो है, आपका एक personal interview आप करते हैं, वो, अगर आप interview crack कर लेते हैं, तो आपको admission जो है, प्रोवाइड कर देते हैं, बट visa success से related, अगर हम देखें, तो visa success यहाँ पे more than 90% आपका success ratio है, तो अगर यहाँ पे आपका admission हो जाता है, तो visa rejection की chances बहुत कम होते हैं, तो फिर आजाते हैं हम लोग courses पे, तो आप किसी भी stream से हैं, तो almost सभी streams के लिए courses available है, आप undergraduate programs में, master programs में, अगर आप study करना चाहते हैं, तो किसी भी field से हैं, आपका background commerce का है, arts का है, या non-med का है, medical background है, तो आप अपनी choice का कोई भी course आप ले करके यहाँ पे study पे आ सकते हैं, बात करते हैं, वहाँ पे fee structure की, तो fees जो है, वो minimum जो है, start हो जाती है, 8,000-9,000 euros से, और यह up to 15,000-16,000 euros तक fees रहती है, परेनम, तो depend करता है, courses के उपर ठीक है, और आपके university के उपर, तो हर university में हर एक course की ज उनिवर्सिटी में कौन से course में आप जा रहे हैं, तो उसी के recording आपके fees रहने वाली है, तो आपको apply करने से पहले आपको जो है university और उसमें course आपको select करना है, अपने budget के recording, आपको university जो है, वो select कर लेनी है, कि आपने कौन से university में जाना है, तो फिर उसके बाद हम बात करते है वहां पर work rights की, और minimum जो है, एक student वहां पर कितना earn कर लेता है, तो देखिए work rights के अगर हम बात करें, तो आपको 20 hours per week जो है, आपको work allowed होता है, आप study में अगर आ रहे हैं, और वहां पर जो earning है, वो normally जो है 10 euro या 12 euro तक आपकी per hour जो है, जो है earning रहती है, तो अच्छी earning है वह और आपको part time जो है work, वो during studies allowed होता है, और अगर after study की बात करें, अगर study आपकी complete हो जाती है, तो उसके बाद आपको country जो है, वो stay back भी provide करती है, वहां पर job search visa आपको देती है, जो minimum आपकी duration रहती है, job search visa की वो करीबन 6 month की रहती है, तो it's enough time जिसमें आप जो है job अराम से जाए after study, तो बहुत अच्छी country है, payouts बहुत अच्छी है, अगर आप specially आप अगर IT field में है, या फिर medical field में है, जैसे pharmacist होते हैं, या nurses हैं, doctors हैं, या engineering के student है, IT से हैं, electrical engineering से हैं, या mechanical से हैं, किसी भी आप field से हैं, तो अच्छी जो है, आपको job के options मिल जाते हैं, और अच्छी earnings जो हैं, अच्छे packages पे आप जो है, वहाँ पे job ले सकते हैं, तो during studies भी और post studies भी आपको जो है, earning से related कोई ऐसा issue नहीं रहने वाला है, क्योंकि वहाँ पे अगर आपके पास job है, आपके पास job है, आपके पास काम है, तो income तो अच्छी है, फिर उसके बाद हम बात करते हैं, वीजा की, तो अब अगर आपका admission का जो process है, वो complete हो चुका है, फिर आपको जो है, वहाँ पे visa चाहिए रहेगा Denmark में जाने के लिए, तो visa के लिए आपको जो है, सबसे पहले जो है, university से acceptance letter आपको चाहिए होगा, आपके पास जो final acceptance letter होना चाहिए, और जो contracts वगर आपने university के एक invitation भेजेगी, जिसके basis पे आप यहाँ पर visa apply कर सकते हैं, और उसके बाद हम बात करें, जो documentation की, तो normally आपको sponsor करेगा, तो आपको sponsor की ITRs वागेरा, या उनके जो occupational proofs हैं, तो वो documents आपको provide करने रहते हैं, हाँ, एक चीज और, Denmark में एक अच्छी चीज है, अगर आप student visa पे जैसे आपके साथ, आपका spouse apply कर रहा है, आपका बच्चा apply कर रहा है, तब आपको उनके लिए funds जो है, वो show करने रहते हैं, Denmark में देखिए, spouse भी साथ में जा सकते हैं, ये भी plus point है, Denmark student visa का, अगर आप married हैं, आपके spouse हैं, या आपके kids भी हैं, वो भी आपके साथ dependent visa पे आपक इसकी requirement रहती है, student के लिए कोई requirement नहीं है, अगर आप student visa पे जा रहे हैं, आपने fees पे की है, एक साल की, तो आपको funds show करने की जुरत नहीं है, Denmark में, तो बात करें, वहाँ पे permanent residence की, आप study के बाद, आप पके कैसे होते हैं, वहाँ पे, अब देखिए, Denmark में कोई भी student जो है, वो normally, जो है, आट साल तक आप अगर TRC पे वहाँ पे रह लेते हैं, उस country में, then you are entitled to apply for PR, तो आप वहाँ पे permanent residency apply कर सकते हैं, और PR में एक specific duration तक आप अगर रहते हैं, तो आप वहाँ पे citizenship वहाँ के apply कर सकते हैं, तो एक बहुती straight forward सा जो तरीका है, यह point-based system नहीं है, जैसे Canada में रहता है, कि आपको कुछ points आपको चाहिए होता है, कितने points आपको चाहिए हैं, तो PR के लिए आप तब eligible, ऐसा नहीं है, अगर आप वहाँ पे time duration का game है सारा, अगर आप और चोटे मोटे और criteria हैं, तो mainly जब आप वहाँ पे study कर लोगे, तो आपको जो है permanent residency के लिए आप जब आप apply करेंगे तो आपको idea लग जाएगा, तो बहुत easy सा process है, state forward सा process है, महां की permanent residency का भी, तो settlement की point of view से भी बहुत अच्छी country है, earning point of view से भी अच्छी है, education जो है, वो world recognized education है, यहां कि आप दुनिया में किसी भी कोने में आप अगर यहां से आपने study की है, तो आप अच् शैनिगन country है, तो आपको शैनिगन का access तो मिली जाता है, आप शैनिगन में कहीं पर भी आप जा करके, आप job ढूंड सकते हैं, वहां पे आप job कर सकते हैं, तो अगर आप भी डेनमार्क में study करना चाहते हैं, और कोई doubts हैं अगर आपकी डेनमार्क स्ट्रेड विजा से related, त आपकी खशहकी पत्चरी जानिगन में विजा से स्ट्रेड़ जामर्क में festival arose जानिग से जानिग